पार्ट फर्स्ट से हिंदी परिग्यान और लेखन योकता से समंदित कोश्चा नमबर फर्स्ट यहां पर सॉल्ब करेंगे तद्वित का संदी विछेट क्या है आपको बताना है दोश्टों तो यहां पर राइट अंसर हो जाएगा आप्सन C तत प्लस हित बराबर होता है तद्वित अगला कोश्च कोश्चन नमबर सेकेंड है खाद समगरी जो यात्रा के समय रास्ते में उभभो के लिए दी जाती है उससे क्या कहते हैं तो राइट अंसर हो जाएगा पाथ ही कहते हैं आप्सन C राइट जाब हो जाएगा कोश्चन नमबर अगला थार्ड है कौन सा जोड़ा समरूपी भिन्यार्थक है तो राइट अंसर हो जाएगा आप्सन A आवध आवधी इसका सही जाब हो जाएगा अगला question, question number 4 है अंक शब्द के अनेकाति शब्द सम्हों का चैन कीजिए तो right answer यहाँ पर बनेगा option B, गोध संख्या, अध्या इसका right जवाब हो जाएगा question number 5, गिर्व शब्द का परयावाची शब्द इनमें से आपको बताना है जो नहीं है तो right answer option B हो जाएगा पवन, पवन गिर्व शब्द का परयावाची नहीं है दोस्तों अगला question, question number 6, धूसर किसका परयाव है तो धूसर शब्द गर्धप का परयावाची है option C, right जवाब हो जाएगा अगला question, question number 7 है धूमिल शब्द का विप्रीत शब्द क्या है तो धूमिल का विप्रीत शब्द उजल होता है option B, यहाँ पर right answer हो जाएगा दोस्तों question number 8 है आपचारिक शब्द में प्रत्य लगा है तो अपचारिक शब्द में एक प्रत्य लगा है तो right answer हो जाएगा option C question number 9 है सिंगार शब्द का तत्सम है तो right answer बनेगा option C, स्रंगार अगला question, question number 10 है अए राकेस, यहाँ आओ इस वाक्य में कौन सा कारक है तो right answer option B हो जाएगा संबोधन कारक question number 11 जिसके सिर्पर चंद्रवा हो के लिए एक शब्द है तो right answer option C, चंद सेखर हो जाएगा question number 12 विकल्पों में से इस्तरी लिंग शब्द का चैन करें तो right answer हो जाएगा अग्रजा question number 13 जो शब्द किरिया की विसेशता बताते हैं उसे क्या कहते हैं तो उसे किरिया विसेशन कहते हैं question number 14 निमलिखित वाक्यों में से एक में सेखर किरिया का प्रयोग नहीं हुआ है तो right answer option D हो जाएगा वाच्छाण भर में आएगा question number 15 राम लच्मर से पत्र लिखवाता है स्वाक्य में किरिया का कौन सा रूप है निमलिखित में से सही उतर चुने तो right answer option B प्रेनड आर्थक किरिया है दूस्तो question number 16 वह निश्यवाच्चक के अपादान कारक का एक वचन रूप क्या बनेगा तो right answer option यह हो जाएगा उससे उससे अपादान कारक का एक वचन रूप है और इसके लिए संपरदान कारक का एक वचन है और उसको option C में दिया गया कर्म कारक का एक वचन है ध्यान रखियेगा question number 17 राज़िपाल में कौन सा कौन सी संग्या है दूस्तो तो राज़िपाल जातवाचक संग्या सब्द है option B यहाँ पर राइट जवाब बनेगा question number 18 है अशुद्ध शब्द है इनमें से आपको बताना है तो वर्तनी की दश्टी से अशुद्ध शब्द जो है यहाँ पर option C है संकट इस प्रकार से नहीं लिखा जाता है अशुद्ध दिया गया है संकट इस प्रकार से लिखा जाता है यह सुद्ध सब्द है आप लोग ध्यान रखेगा अगला question, question number 19 निम्न में घोष वाण कौन सा है तो right answer हो जाएगा option C जा जा घोष वाण है दोस्तो अगला question, question number 20 तोड़ती पत्थर कविता किसकी है आपको बताना है तो तोड़ती पत्थर सुरकान तिरपाथी निराला की कविता है option C यहाँ पर right answer हो जाएगा अगला question, question number अगला है निर्देश दिया गया है निम्लिखित गध्यांस को ध्यान परोग पढ़िये था कि प्रेम और अहिंसा के द्वरा बिस्कुए कठोर से कठोर हदय को भी कोमल बनाया जा सकता उन्होंने इस सिधान्तों का परिच्छन भी किया और वे नितांत सफल सिधुए हिंसा से हिंसा बढ़ती है ग्रणा को जन्म देती है और प्रेम से प्रेम की अभिवरद्धी होती है अताया निश्चित है कि बिना प्रेम और अहिंसा के बिस्व में सांती स्थापित नहीं हो सकती सांती के भाव में मानोजादी का विकास संभव नहीं है पिसο में शांति स्थापना के लिए क्या है थाफन सभ़ wsos flush प्रेम QN 23 कड़ोर से कड़ोर हृदय को कोमल बनाया चासकता है किसके दोरा लाखतалась सी हो जाएगा एहिंसा के दोरा करें की सिर देना मुहौरे का आर्थ है तो ओकली मैं सिर देना मुहौरे का सही अर्थ हो जाएगा मुशीब़ जिलना, अप्सन ए, राइट जवाब बनेगा, कोश्चन नमर अगला 26, सखिन शहित हरसी अतिरानी, सूखत धान परा जन पानी, तो इस पंक्ती में अलंकार आपको बताना है, तो राइट आंसर हो जाएगा, उत प्रेच्छा अलंकार, कोश्चन नमर अगला 27, भाव जिसके ह सभा में प्रतिनीद उपस्तित थे, कोश्चन नमर अगला 29, 31 में समास कौन सा है, तो 31 में समास जो है, दुप समास हो जाएगा, कोश्चन नमर 30 है, जिस वेक्टी पर अभियोग लगाया गया हो, उसे अभियोगत कहते हैं, अगला कोश्चन, सामान बुद्धी परिच्छन से समान दित है, 31 कोश्चन, नीचे दियेगे प्रसंद में, चिनने के बाईं और दो पद तथा, दाईं और एक पद योग एक प्रसंद वाचक चिन दियागी है, आपको ग्याद करना है कि निमने चार भी कलपों में से कौन सा भी कलप, ऐसा है कि दाईं और पद से वही समा इक्वल कितना होता है, 16 होता है, 50 into 5, 5 into 5, plus 1, equal कितना हो जाएगा, 26 हो जाएगा, उसी प्रकार, 6 into 6, plus 0 कितना हो जाएगा, 36, 7 into 1, plus 1 कितना हो जाएगा, 50, तो यहाँ पर राइट आंसर विकल्प D, सही जाब हो जाएगा, Q. 32 है डाली की उचाई चंद्रमा और फरार से ज़ादा है आनन की उचाई फरार से कम है चंद्रा की उचाई आनन से अधिक है डाली की उचाई भारस से कम है यदि चंद्रा की उचाई फरार की उचाई से 6 मीटर 6 सेमी अधिक है तो इन में से कौन, तीसरा सबसे उंचा वेक्ती है, तो right answer यहां पर बनेगा, option C, चंद्रा इसका सही जवाब हो जाएगा, question 33 है, निम लिके स्रंखला को पूरा करें, तो यहां पर आपको स्रंखला पूरा करना है, दिएगा options में से, तो right answer हो जाएगा, option C, इसका right जवाब हो कुर्षियां परदे नहीं है, निसकर्स है, मेज परदे नहीं है, सभी कुर्षियां मेज है, तो यहां पर इस question का जो right answer हो जाएगा, 34 का, option D, केवर फस्ट सही है, question number 35, निम लिखित अनुछेद को पढ़ें, प्रारंब से ही शिक्षा और शिक्षा के महत को मानेता दी गई में, शिक्षा का बहुत ही जादा महत है, क्योंकि यहां अध्यान ग्यान और कोशल को बढ़ाता है, किसी भी अन्य लक्ष की तुलना में, शिक्षा को अधिक महत दिया जाना चाहें, क्योंकि यही वो मुख्य तत्व है, जिसे जीवन को आकार मिलता है, शिक्षा के बहुत अच्छा साधन है जो सभी को उनके जीवन में लाभानविट करता निमलखिट में से कौन सा विकलब शिक्षा के लाभों में से एक नहीं है आपको इसका राइट आंसर देना है दोस्तों तो राइट आंसर जो बनेगा अप्सन बी प्रतेक वेक्ति को शिक्षा का अधिकार है निर्देश चिन के दाईं और प्रदर्सी दूसरे चित्र यूगम में भी कायम है जिसमें एक चित्र गायब है इनमें से कौन सा चित्र यूगम पर सही बाढ़ता है प्रसन आकरतियां दी गई है यहाँ पे इस कोश्चन का राइट आंसर देना है तो राइट आंसर जो हो यहां दिये के कथन पर विचार कर रहा हूं नेड़ें लेकी प्रस्तु धारणाओं में कौन कथन में नहीं है कथन दिया गया है सामीक विशायकरंट फेर्स की कुशल त्यारी के लिए रोज़ाना अखबार के नोट्स बनाने चाहिए धारणाय है समाचार पत्रों के बीना सामीक विशायकरंट फेर्स की त्यारी को सलता के साथ नहीं की जा सकती सेकेंड है रोज़ाना करंट फेर्स के नोट्स बनान से अच्छी तरह से त्यारी में मदद मिलती है तो यहाँ पर राइट आंसर दोस्तों बताना है तो राइट आंसर हो जाएगा सिर्फ धरना सिकेंड कथन में नहीं था है कुश्चन अबर 39 संतोस अपनी पत्नी पूजा से पांच वर्स बढ़ा है इस समय पूजा किया है उसकी पूत्र संगीता से तीन गुना है संगीता किया इस समय जब संगीता का जन्म हुआ था उस समय संतोस किया थी तो राइट आंसर ऑप्सन बी हो जाएगा 25 वर्स इसका राइट जवाब बनेगा दोस्तों कोशन नमबर अगला है निर्देश दिया गए कुछ समी करण किसी पिसेश प्रणाली के आधार पर हल किये गए है उसी आधार पर हल ना किये गए समी करण का सही उतर चुनिए तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आप्सन बी 8149 इसका राइट आंसर आएगा कोशन नम कोशन नमर अगला 42 है दस्वी कउकषा के डिविजञन आ के 60 चात्रों का उसत उस्थ क्याद करने हैं तो यहां पर जो राइट आंसर हो जाएगा ऊपंसण डी 60.75 कोशन नमर 43 को दिए गए परिछेट को ध्यान से पड़े और ताय करें कि कि इन बिकलपो में से कंसा निसकर उस परिछेत से तार्की रूप से मेल खाता है, कीट नासक और क्रमी नासक अवसेशों का खतरनाब, इस तर बाजार में बिखने वाले फलों और सब्जीयों में मिलता है, जिसे लोगों में असंतोस का महौल बनता है, किसान फसल की रक्षा करने के लिए बड़ी मात्रा में सर रसानी केट नासकों का उप्योग करने के लिए मजबूर होते हैं, कीट कुछ समय बाद रसायनों से अपने को प्रती रक्षित कर लेते हैं, और इसलिए किसानों को उन्हें नष्ट करने के लिए अधिक हानिकारक रसायनों का उप्योग करने के लिए बाद होना पड़ता ह तो यहां पर दोस्तों आपको right answer देना है तो right answer यहां पर हो जाएगा इस question का option B किसान रसायनों के प्रयोक पर अत्यदिक आस्रित हो गये हैं जिससे लंबे समय में ना केवल कीटों का भी कास हुआ है बलकु उन्होंने रसायनों के प्रति रोधक शम्था भी बिक्सित कर ली ह question number 44 है नीचे दी गई आकरती में त्रिभूज शिचितों को दरसाता है कि वर्ग नौकरी शुदाओं को दरसाता है तिथा ब्रत युवाओं को दरसाता है आकरती के विभिन भागों में संख्या है विक्तियों की संख्या का संकेत देती हैं तो यहां पर जो right answer हो जाएगा option question D बनेगा सेबन इसका right job हो जाएगा अगला question question number अगला है निर्देश दिया गया है निर्देश प्रसन में एक कतन दिया गया है जिसके आगे दो तर्क फास्ट और सिकन दिये गया है आपको मानना है कि कतन सत्य है चाहे वा सामानिता ग्यात तत्यों से भिन प्रतीत होता हो आपको निर्देश करना है कि दिये गए तर्कों में से कौन सा कौन से तर्क मजबूत है ये कोई हो question number 45 यहाँ पे दिया गया है कतन है कतन क्या ब्योसाई पर उच्च कर दर लगाई जानी चाहिए तर्क फस्ट है नहीं करो की उच्च दर निवेश को हतो साहित करती है और इ यहाँ पर right answer जो बनेगा question number 45 का c यह दि केवल तर्क फस्ट मजबूत है अगला question question number सामान जानकारी से समान दित है 46 अलाउदिन खिलजी के सासनकाल में निमलिखित में से कौन सा राजबाल था तो right answer यहाँ पे बनेगा इस question का option c गयासुदीन तुगलग गयासुदीन तुगलग अलाउदिन खिलजी के सासनकाल में पंजाब प्रांथ का राजबाल था इसी ने खिलजी वंस के परश्चाथ 1320 सिस्वी में तुगलग वंस की स्थापना की खिलजी वंस का समस्थापक जलाउद दीन फिरोज खिलजी था और इसकी हत्ते है 1296 में अलाउद दीन खिलजी ने कड़ा मानिकपूर इलाहाबाद में कर दी अलाउद दीन ने सेना को नगत वेतन देने उमिस्थाई सेना की निव रखी तो आप लोग इसे समादे महात्पूर जानकारी आप ध्यान रखेगा अगला कोश्चन नमबर 47 है नॉमबर 1915 में यहां पर आपको फिल करना है को लाहोर में फरवरी 1915 के गदर सनियंतर में उसकी भूमिका के लिए फासी दी गई थी तो राइट आंसर ऑप्शन भी हो जाएगा करतार सिंग सारा भा कोश्चन नमबर 48 1932 का पूना पैक्ट महत्मा गांधी और किसके बीच एक समझोता था तो राइट आंसर जो बनेगा यहां पर आप्शन धी वी आर अमबेजकर कोश्चन नमबर अगला 49 है निम्न लिखित मेंसे किसे स्वीट परवत वाइट माउंटेन के नाम से जाना जाता है तो राइट आंसर ऑप्शन धी धोला गिरी राइट जवाब बनेगा कोश्चन नमबर अगला 50 है भारत के सबसे लंबी जील कोश्ची है तो राइट आंसर ऑप्शन धी हो जाएगा विम नाद जील है कोश्चन नमबर अगला 51 निम लिकित में से काउंसा राज सुरज मुखी की खेती में अगरणी है तो राइट आंसर ऑप्शन सी बनेगा करनाटक कोश्चन नमबर 52 है भारते समिधान का अनुचेर 48A पर्यावरण का सनक्षन और सुधार्यों वन और वन जील की सुरच्छा किससे समंधित है तो आप्शन दी राज के नीती निदेशक सिधान कोश्चन नमबर 53 माड़िपूर मेघाले और तिरपूरा किसके अंतरकत राज बन गए है तो राइट आंसर ऑप्शने उत्तर पूर्वी छेतर पुनर गठन अधनियम उनिस्वे का हतर कोश्चन नमबर 54 समिधान में निमलिकित मेंसे किसके बारे में उपबंध नहीं है तो राइट आंसर ऑप्शन डी योजना आयोक कोश्चन नमबर 55 एक निश्चित समया वधी में किसी देश की सीमा के अंदर उतपादित वस्तों और सेवाओं के कुल अंतिम मुल है कोश्चन नमबर 56 वाधर जिस पर आरबियाई वाणिजिक बैंकों को अलपा वधी के लिए उधार देती है क्या कहलाती है कोश्चन नमबर 57 प्रधान मंत्री ग्रामोदय योजना है कोश्चन नमबर 58 नोवल शांती प्रुषकार जीतने वाले पहले अमेरिकी कौन थे तो राइट आंसर अप्सन C हो जाएगा थियोडोर रूजवेल्ट कोश्चन नमबर 59 रियो ओलंपिक्स में भारत के लिए पहला पदक किसने जीता है तो राइट आंसर अप्सन D शाक्षी मलिक अगला कोश्चन 60 है सिस्वो मीटर किसके द्वारा अविस्कार किया गया था तो यहाँ पर दोस्तों इस कोश्चन का राइट आंसर आपको देना है तो राइट आंसर बनेगा लुईगी पालमी री इसका से जवाब हो जाएगा कोश्चन 61 फरवरी 2023 में यूथ टुन्टी इंडिया शिखर समेलन किस विस्विदाले में आयोजित किया गया है तो राइट आंसर आपसने महाराजा सायाजी राव विस्विदाले वडोदरा कोश्चन 62 है फरवरी 2023 में कौंसा उच नयाले शेतरी भाशा में नेड़े प्रकासित करने वाला देश का पहला उच नयाले बन गया है तो राइट आंसर केरल उच नयाले इसका राइट जवाब बनेगा कोश्चन 63 है एक जनवरी 2023 को सतिन नात बोस की कौंसी जैनती मनाई गयी है तो राइट आंसर 129 जैनती मनाई गयी है कोश्चन वार अगला 64 हाली में किस देश ने यूरो मुद्रा को अपनाया है तो राइट आंसर हो जाएगा हाली में क्रोसिया ने यूरो मुद्रा को अपना लिया है और यूरोब के पासपोर्ट मुक्त सिंग गेन शुत्र में शामिल हो गया है तो राइट आंसर यहां पर जो बनेगा ओप्सन डी क्रो एसिया कोश्चन नमबर 65 एक जनुवी दोहजार तेसको लुईज इनार्शियो लूलाक डी सिल्वा ने किस देश के राषवत्ती के रूप में पदभार ग्राण किया है तो राइट आंसर आप्सन यह ब्राजील कोश्चन नमबर अगला कम्प्यूटर एउम सूचना प्रद्धोगी की से समन्दित है 66 कोश्चन नमबर निमलिकित में से काउन सा सी मूल ऑप्रेशन कम्प्यूटर दोहरा किया जाता है या किये जाते हैं तो राइट आंसर आप्सन दी बनेगा इन में से सभी राइट जवाब होगा कोश्चन नमबर अगला 67 भारत के सबसे यूआयम पहले मल्टी पेटा फ्लाक्स सूपर कम्प्यूटर प्रत्यूश का प्रियोग की सुद्धेश के लिख या जाता है तो राइट आंसर आप्सन यह हो जाएगा मौसम के पूर्वा नुमान कोश्चन नमबर 68 पहला माइक्रो फ्रोसेसर किस कम्पनी दोरा बनाए गया है तो राइट आंसर जो हो जाएगा आप्सन बी इंटेल कार्पोरेशन कोश्चन नमबर 69 है निम्न मेंसे काउंस से संभाव स्विक्रत नहीं है तो राइट आंसर आप्सन है ओमेगा आटोमेशन कोश्चन नमबर अगला 70 है निम लिखित मेंसे काउंसी प्रोग्रामिक लंग्वेज कोश्चन नमबर अगला 71 है कंप्यूटर में AI का आर्थ होता है औप्सन सी जवाब हो जाएगा कोश्चन नमबर अगला 72 निम्न लिखित मेंसे काउं सा काउं इंटरनेट आप तिंग्स की विसेशता है महारपूर्ण प्रसन है तो right answer बनेगा इसका option C इसके liability question number अगला 73 है computer के चत्र में लीफो का पूर्ण रूप क्या है तो right answer option C हो जाएगा last in first out question number अगला 74 है printing से पहले page का पुर्वाव लोकन करने के लिए कि shortcut कुझी का उपयोग किया जाता है तो right answer option B control plus F2 question number 75 निमलिखित में से word processor में paragraph formatting में क्या शामिल है तो right answer option D हो जाएगा फंक्ति अंतराल question number अगला 76 निम्न में से काउन सा बुनियादी रूप से text formatting की विसेष्था नहीं है तो right answer option C हो जाएगा capitalize question number अगला 77 MS word का प्रियोग मोलता निमलिखित के लिए किया जाता है तो right answer option C हो जाएगा बिभिन प्रलेग तियार करने question number 78 spread sheet प्रियोग करने का लाब है या कि इन में से सभी सही जौब हो जाएगा question number 79 internet explorer कब लाँच किया गया था तो right answer जो बनेगा जोस्तों यहाँ पर option D 1995 में question number 80 है Linux एक operating system है तो right answer क्या बनेगा option D open source operating system है question number अगला उतरप्रेस सामान जानकारी से समंधित question number 81 उतरप्रेस का कौन सा शहर चिकन कारी साडिया नामक सुंदर कड़ाई वाली साडियों के लिए प्रसिद है आपको बताना है दोस्तों इस question का right answer क्या बनेगा तो उतरप्रेस का लखनाउ शहर चिकन कारी साडिया नामक सुंदर कड़ाई वाली साडियों के लिए प्रसिद है option B यहाँ पर right answer होगा question number 82 है उतरप्रेस में निमलिकित में से सरवाधिक जनजाती जनसंख्या वाला जनपत कौन है तो right answer हो जाएगा option शोन भद्र question number 83 है 2011 की जनगना के नुसार जनसंख्या के संबन्द में उतरप्रेस का कंसाजिला सबसे बढ़ा है question number 84 डाक कर्म योगी पोर्टल का उद्देश क्या है दोस्तों question number 85 उतरप्रेस में आयकर आयुक्त का पद सेवा में किस के बराबर है question number 86 भारत कला भवन कहां इस्तित है question number 87 निम लिकित में से काउंसी जन्जात उतरप्रेस के आदिसूचित अन्सूचित जन्जात की सूची में शामिल नहीं है question number 88 राम लीला और राज लीला उतरप्रेस में किस के उदाहरन है question number 88 जो बनेगा यहाँ पर इस question का यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है तो right answer जो हो जाएगा option B लोकनाटक और लोकनेत शैली है question number 89 है आला एक लोकपरी संगीत की शित्रका है तो right answer जो हो जाएगा option B बुंदेल खंड इसका right जाब हो जाएगा question number 90 है निम लिकित मेंसे काउंसा एक सुमेलित नहीं है दिये गया options में से तो right answer जो होगा option B देवा शरीप जाउनपूर अगला question question number 91 है निम लिकित मेंसे अमीर खुसरोग की सिस्थान से समंधित है तो right answer option B पटियाली से समंधित है question number 92 है निम लिकित मेंसे किस शहर को कालीन का शहर कार्पिट सिटी भी कहा जाता है question number 95 निम लिकित मेंसे काउन एक उत्तर प्रेस आउदोगी विकास निगम की आगामी परमुक निवेज परियोजना नहीं है question number 96 निम लिकित मेंसे काउन समेलेत नहीं है दिएगे options मेंसे तो right answer हो जाएगा option C modern bakery लखनाव question number 97 है उत्तर प्रेस के किस शहर को काले इन नंगरी कहा जाता है right answer option D भदोही अगला question question number 98 है उत्तर प्रेस राजी में टेहरी बान परियोजना किस देश के सहयूप से पूरा किया गया है right answer option D इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों यदि आपको क्लास पसंद आ रही तो क्लास को जादा जादा लाइक और शेर करते रहे हैं दोस्तों दोस्तों कमेंट्स के मादेम से बताना मत भूलिए कि अगला जो क्लास है वो किस टॉपिक पे आपको चाहिए मिलते हैं नेक्स क्लास में तो अब तक के लिए नमस्कार चाहिए धनवादे